नमस्कार, मैं हूँ सूर्य प्रकाश रमोला और आप देख रहे हैं AIPPA. AIPPA यानी कि All India Progressive Politics Association. और यहाँ पे हमारे साथ जुड़े हैं AIPPA में उत्तराखंड जनएकता पार्टी के जिला अध्यक्ष संजय मैठाणी, और उनसे भी जान लेते हैं क्योंकि AIPPA एक जन सरोकारों का मुद्दा उठाने का काम करता आ रहा है। आपका स्वागत है AIPPA में।
आ, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद AIPPA का।
आ, सर, आजकल देख रहे होंगे क्योंकि आप जिस तरह से राजनीतिक गतिविधियां चल रही हैं और एक politics जिस तरह से इन दोनों चल रही है, इससे क्या, क्या समझते हैं आप किस तरह से politics चल रही है?
आ, अभी तक हम उत्तराखंड में देख रहे थे कि पाँच साल भाजपा आ रही थी और पाँच साल कांग्रेस आ रही थी और ये दोनों अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे थे और खूब लूट मचा रखी थी। तो इसी कारण हमने उत्तराखंड जनएकता पार्टी का निर्माण किया और उसी पार्टी के कामों को लेकर के हम जनता के बीच जा रहे हैं।
सर, क्या आ, क्योंकि नई पार्टी है उत्तराखंड जनएकता पार्टी, और क्या मुद्दे रहेंगे सर खास तौर पर?
देखिए रमोला जी, जैसे आपने कहा पार्टी नहीं, पार्टी भले ही हमारी दो साल पुरानी हो, लेकिन हमारे जो केंद्रीय अध्यक्ष हैं वो पैंतीस साल से जन सरोकारों से जुड़े रहे हैं, जनप्रतिनिधि रहे हैं, क्षेत्र में सक्रिय होकर लोगों की लड़ाइयाँ लड़ते रहे, हक हकूक की लड़ाइयाँ लड़ते रहे। तो निश्चित तौर पर जिस तरह से हम लोगों को लोगों का समर्थन मिल रहा है, तो हम ये कह रहे हैं कि हमारी पार्टी पैंतीस साल पुरानी, भले ही वो हमको लीगली जो अमली जामा है वो दो साल से मिला है, लेकिन हम पैंतीस साल से संघर्ष करने वाले लोग हैं और जनता के बीच जा रहे हैं।
सर, क्या खास मुद्दे क्या होंगे सर पार्टी के, क्योंकि कांग्रेस भी और भाजपा के लगातार एक ही मुद्दे रहते हैं, इसमें कुछ अलग कुछ मुद्दे हैं सर?
देखिए, जैसे कि हमारे केंद्रीय अध्यक्ष श्री दिनेश धनई जी का पिछला कार्यकाल पाँच साल का, और लोगों ने देखा कि टिहरी में ज़बरदस्त काम हुआ, और हम तो ये भी चुनौती दे रहे हैं कि आज तक जितना काम टिहरी विधानसभा में हुआ है उतना मुझे लगता है कि किसी भी मुख्यमंत्री के क्षेत्र में काम नहीं हुआ होगा, और उन्हीं कामों को लेकर के हम लोग जनता के बीच जा रहे हैं इसी पर। और दूसरा क्या था कि हम लोगों ने पार्टी इसलिए बनाई कि हम लोगों के हक हकूक की बात कर सकें, लोगों के मूल निवास की बात कर सकें। आज की स्थिति है कि मूल निवास जो तेरह साल या पंद्रह साल पहले उत्तराखंड आए थे उनका भी स्थायी निवास बन रहा है, जो उत्तराखंड के मूल निवासी थे उनका भी मूल निवास बन रहा है। तो एक तरह से स्पेसिफाई नहीं हो पा रहा है कि कौन मूल निवासी है और कौन स्थायी निवासी है, क्योंकि ये मूल निवास खत्म कर दिया। तो हमारी मुख्य लड़ाई वो भी है।
जी, यहाँ पे जब क्योंकि लगातार पलायन की समस्याएं बनती जा रही है, क्या उत्तराखंड जनएकता पार्टी की पलायन को लेकर भी कुछ इस तरह से रणनीति है सर, क्या क्या रहेगा?
बिल्कुल, देखिए, पलायन सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पर है। पलायन का कारण सबसे बड़ा ये है कि यहाँ पर रोजगार नहीं है, और धनई जी अपने कार्यकाल में लगभग दो से तीन हज़ार लोगों को स्थायी रोजगार दिया है। और उसके अलावा जब उन्होंने झील का डेवलपमेंट किया, उन्होंने यहाँ पर और इंस्टीट्यूट संस्थान लाए, तो उससे लोगों को रोजगार मिला, और एक तो स्थायी रोजगार मिला, उसके अलावा लोगों के कारोबार चले। जैसे हम टिहरी झील की बात करें, सौ से अधिक बोट वहाँ चल रही हैं। उसके अलावा जो इस रीजन में अगर हम धनोल्टी से लेकर के और कोटी कॉलोनी तक की बात करें तो सारे होटलों में रोजगार बढ़ा है। और निश्चित तौर पर और भी जैसे किसी का लोकल प्रोडक्ट हैं, सब्जियां हैं, ये सब चीज़ें जो भी जो उगा रहा था उसको भी फ़ायदा मिला। तो हमको यहाँ पर जब तक हम रोज़गार की बात नहीं करेंगे, रोज़गार डेवलपमेंट नहीं करेंगे, तब तक विकास की बात करना, सॉरी पलायन की बात करना खोखला है।
सर, क्योंकि लगातार देखा ये भी जाता है क्योंकि प्रदेश में कई पार्टियां ऐसी बन गई हैं जो अपने तक सीमित रह गई या फिर जनपद तक ही सीमित रही? क्या उत्तराखंड जनएकता पार्टी क्या विस्तार हो रहा है सर कि कि यहीं तक सिमट कर रह जाए?
देखिए, लोगों को ये तो समझ में आ रहा है कि उत्तराखंड जनएकता पार्टी की जो निर्माण हुआ है वो काम को लेकर के हुआ है। और हमने ये भी कहा है UJPA का अपना, UJPA की अपनी पहचान जनसेवा और सिलेंडर निशान। तो हम लोगों का जो मूल मंत्र है जनसेवा है। और इसी कारण मैं आज देख रहा हूँ कि हमारे साथ अभी हमारे परसों हमने दो कैंडिडेट डिक्लेयर किए थे और आज हमने तीन कैंडिडेट और अलग अलग विधानसभाओं में डिक्लेयर कर दिए हैं। तो निश्चित तौर पर हमारा कुनबा बढ़ता जा रहा है और ये एक शुभ संकेत है एक लोकल पार्टी के लिए। और दूसरा एक चीज़ बहुत बढ़िया बात यह है कि हम लोगों ने जो अपनी पार्टी का कार्यालय है उसका मुख्यालय देहरादून न खोल करके पहाड़ खोला ताकि हम लोगों के जन जन उनसे जुड़े रहें।
सर, आप कितनी सीटों पे अभी चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, धीरे धीरे हमारा मकसद है कि हम 15 से लेकर 20 सीट तक, वैसे हम लोगों ने तय किया कि हम 10 परसेंट सीटों से अधिक सीटों पर लड़ेंगे, पर मुझे लगता है ये आंकड़ा हम लोग छू लेंगे क्योंकि जिस तरह से हम लोगों को वो मिल रहा है, समर्थन मिल रहा है और अलग अलग क्षेत्रों से लोग हमसे लगातार संपर्क कर रहे हैं और ये अच्छे संकेत हैं। निश्चित तौर पर हम धनौल्टी में भी अभी लड़ा दिया है, हम प्रताप नगर और घनसाली में भी चुनाव लड़ाएंगे और नरेंद्र नगर में भी हम लोग चुनाव लड़ाएंगे।
सर, क्योंकि पार्टी का अब मैनिफेस्टो भी जारी हो गया है, ऐसे में खास क्या मुद्दे हैं क्योंकि इस मैनिफेस्टो में?
देखिए, एक तो हम लोगों ने यहाँ पर मूल निवास का मुख्य बात हमारा यह था कि हम मूल निवास की बात यहाँ पर कर रहे हैं इस मैनिफेस्टो के अंतर्गत। और हमने हमने हमेशा कहा कि हम लोग काम करने वाले लोग हैं और आज बड़ी तेज़ी से काम को पसंद करने वाले और काम करने वाले उस प्रवृत्ति के लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं। और मैनिफेस्टो में हम लोगों ने मुख्य हमने मूल निवास को रखा है, हमने डेवलपमेंट को रखा है और दूसरा हमने ये रखा है कि हक हकूक की बात हम लोग अपने मैनिफेस्टो में कर रहे हैं। और हम इसको घोषणा पत्र न कहकर, क्योंकि घोषणा बहुत घोषणा पत्र न कह के हम लोगों ने इसको संकल्प पत्र का नाम दिया है ताकि आने वाले समय में हम इसका संकल्प लेंगे। अगर हमसे जो भी हम लोग काम की बात कर रहे हैं हम लोग जरूर निश्चित तौर पर करेंगे और इसका हम लोगों ने संकल्प लिया है।
सर, मैनिफेस्टो में कई मुद्दे हैं आपके और आपने अभी और विधानसभाओं में चुनाव लड़ाने प्रत्याशी घोषित करें।
जी, हमने पांच विधानसभाओं में अभी तक हमने प्रत्याशी घोषित कर दिए, जिसमें कर्णप्रयाग है, जिसमें ऋषिकेश है, टिहरी है और धनौल्टी है और उसके अलावा पौड़ी। पांच सीटों पर हम लोगों ने अपने अपने कैंडिडेट डिक्लेयर कर दिए हैं।
सर, अभी और प्रत्याशी कब तक उतारेंगे?
मुझे लगता है कि पाँच सात दिन में हमारे पास कुछ और कैंडिडेटों के नाम हैं जिसको हम लोग अपना घोषित कर देंगे।
धन्यवाद आपका AIPPA में जुड़ने के लिए। और ये थे हमारे साथ उत्तराखंड जनएकता पार्टी के जिला अध्यक्ष संजय मैठाणी जी। और इनका कहना है क्योंकि यहाँ के मूल निवास और यहाँ के हक हकूकों को लेकर जनता के बीच जाएंगे और आगामी 2022 का विधानसभा चुनाव हर हाल में उत्तराखंड जनएकता पार्टी जीतेगी। और, और इसी के साथ हमारे आगे भी ऐसी शख्सियत, कुछ खास शख्सियत के साथ बने रहेंगे। तब तक आप मुझे इजाज़त दीजिए।